फ्रेंड्स, मैं प्रीति, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बटर एंड paneerrecipe. जिस जो बटर है उसको मैंने घर की मलाई से ही बनाया है और जो पनीर है उसको बिना दूध फाड़े हुए बनाया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को।
आप जो मलाई देख रहे हैं आठ दस दिन की कलेक्ट की हुई मलाई है। इस मलाई को अब मैं बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लूँगी।
अब इस स्पून की हेल्प से मैं मलाई को तीन मिनट तक के लिए फेंट लूँगी। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करते हुए ठंडा पानी ऐड करूँगी। गर्मियों में हम मलाई बना रहे हैं इसलिए इसमें मैं ठंडा पानी यूज़ करें। अगर आप इसे ठंडियों में बनाते हो तो इसे नॉर्मल पानी यूज़ करके बना सकते हैं। अब मैं इसे हैंड ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से फेंट लूँगी। इस मलाई को फेंटते फेंटते मुझे कम से कम दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो मक्खन है ऊपर की तरफ आना स्टार्ट हो चुका है। तो अब इसे हम इस दूध से इसे अलग करेंगे। तो इस तरह से करते हुए हम जो हमने मक्खन निकाला है उसको अलग कर लेंगे। अब जो मक्खन मैंने अलग किया है इसको मैं एक से दो बार पानी से अच्छे से धुल लूँगी। अगर आप इस मक्खन को मार्केट के जैसे लंबे समय तक रखना चाहते हैं तो इसमें दो से तीन बूंद विनेगर की डाल सकते हैं। तो अब मैं इस मक्खन को दोबारा से एक बार फिर से वॉश कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा मक्खन है वह पूरी तरह से अलग हो चुका है और बटर बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक कंटेनर और इसमें मैं लगा दूँगी अच्छे से सिल्वर फॉइल। सिल्वर फॉइल से कवर करने के बाद इस कंटेनर में जो सारे मक्खन है उनको मैं ट्रांसफ़र करके इसमें सेट करने होने के लिए रख दूँगी। और इसको इस तरह से हम टैप टैप कर लेंगे तो ये इवनली जो है अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। अब इस पर हम लीड लगा के इसे सात से आठ घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे, जिससे कि अच्छे से सेट हो जाए। जो मक्खन निकालने के बाद दूध बचा हुआ था उसका मैं पनीर बनाना आपको बताऊंगी। तो मैं यहाँ पे गैस को ऑन कर लूँगी और इसे हाई फ्लेम पे बॉईल होने देंगे। तो आप देख सकते हैं कि दूध अच्छे से बॉईल हो रहा है। तो अब इसको हम फाड़ेंगे। तो मैं यहाँ पे फाड़ने के लिए वन टेबल स्पून जो है विनेगर ऐड कर रही हूँ। इसकी जगह आप जो है एक नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये छेना और दूध दोनों अच्छे से अलग हो चुके हैं। तो अब गैस का फ्लेम जो है वो ऑफ़ कर देंगे। अगर इसे आप ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो जो हमारा छेना है वो हार्ड हो जाएगा। अब इसे हमें फ़िल्टर करना है। तो फ़िल्टर करने के लिए मैंने लिया है एक बड़ी सी छन्नी और उसके ऊपर रखा है मसलिन क्लोथ और इसके ऊपर मैं जो छेना तैयार किया उसको इस तरह से करते हुए हम फ़िल्टर करेंगे।
तो आप देख सकते हैं कि छेना और दूध अच्छे से फ़िल्टर हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे डालूंगी चिल्ड वाटर। चिल्ड वाटर डालने से जो हमारे जो छेना है वो बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे और इसमें से कोई स्मेल भी नहीं आएगी, तो जिसकी वजह से जो पनीर है वो बहुत ही स्पंजी और सॉफ्ट बनेंगे। अब इस तरह से करते हुए हम इसको निचोड़ लेंगे तो जो इसमें थोड़ा बहुत वाटर रहेगा वो रिमूव हो जाएगा इससे। जो छेना हमने तैयार कर लिया है, अब इसको हमें पनीर का शेप देना है। तो इस तरह से हाथों से इसको हल्का सा मसल लेंगे और इसे हम स्क्वायर शेप देंगे। तो अपने हैंड से या आप स्पून की हेल्प से इसे स्क्वायर शेप दे दीजिए। अब इसको हम फोल्ड करेंगे। तो मैं जिस तरह से फोल्ड कर रही हूँ उसी तरह से आप भी इसको फोल्ड करिए और इतना टाइटली आप फोल्ड करेंगे उतना ही अच्छा पनीर बन के आएगा। अब मैं इसके ऊपर प्लेस करूँगी कि हैवी वेट, जिससे कि पनीर का शेप बहुत ही अच्छा आए। पाँच से छः घंटे सेट होने के बाद आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल पनीर के शेप में आ चुका है और बिल्कुल उसी की तरह लग रहा है। तो अब इसको हम पीसेस में कट कर लेंगे। तो जिस तरह से पनीर का शेप होता है उसी तरह से हम इसे कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी बना हुआ है। जो बटर है उसको भी फ्रीज़र से निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब इसे हम पीसेस में कट करेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग पीसेस में इसे कट कर लीजिए। अगर आपको ये बटर और पनीर की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। शेयर करने के साथ साथ ही आप कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको कैसा लगा। और मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे मेरी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching this video.